हेलो एवरिबन, वेलकम ओन माई यूटूब चैनल, टिप्स ओन मैथेमेटिक्स आज की इस वीडियो लेक्चर में मैं जो है सब गुरूप से रिलेटेड एक और इन्पोर्टेंट थेोरम के बारे में डिस्कस करने जा रहा हूँ सो पहले मैं आप लोग से रिकुस्ट करोंगा कि सब गुरूप के जो है कुछ थेोरम्स मैंने पहले भी डिसकसिन किया है प्रेविएस वीडियो में तो वो सारे थेोरम्स भी आप लोग इपर देख ले ठीक है और जो है सब गुरूप का जो है उसको भी आप लोग अच्छे से क्लियर कर ले सो चले यहां पर हम जल्दी से लेते हैं एक थेोरम सो देखिए गाईस यहां पर थेोरम हमार पास आ चुका है देखते हैं कि थेोरम के स्क्रेट्वेंट क्या कहता है आपका इफ एफ एफ का केस है तो जब कभी भी आपका जो है इफ एफ एफ का केस आ जाए तो आपको वहाँ पर यह समझ जाना चाहिए कि यहां पर जो है necessary and sufficient condition दोनों आपको यहां पर दिखाना पड़ेगा देखिए तो समझते हम इसका जो statement क्या कहा है अगर हमारे पास एक non-empty subset h given हो subgroup होने के लिए अगर यह दो condition satisfy हो जाता है तो हम कह सकते हैं कि किसी non-empty set h को जो है g का एक subgroup है उसके बात क्या है कि अगर यह दो conditions अगर यह दो condition fulfill करता है किसी non-empty set में तो हम उसको subgroup बता सकते तो आपको reversely, conversely दोनों चीज़े आपको prove करना है कि अगर subgroup है तो यह property hold करनी चाहिए दोनों और अगर यह दोनों property hold करती है तो हमें वो बताना है कि वो group का non-empty जो subset h है वो आपका क्या होना चाहिए एक subgroup होना चाहिए है ना तो यहाँ पर जो है necessary और sufficient condition दोनों आपको 1 by 1 prove करने पड़ेंगे सो चलिए सबसे पहले हम यहाँ पर देखेंगे the condition of necessary सो इस्ट्रेंट्स यहाँ पर देखिए the condition of necessary में हम क्या बताएंगे कि अगर एक subgroup है अगर एक subgroup है तो हम उसको यह दो property उसमें हम दिखा देंगे कि उसमें exist करता है सो चलिए सबसे पहले हम क्या करेंगे let h is a subgroup of g हम मान लेंगे कि h जो है subgroup है g का guys पहले मैं आप लोग बता देता हूँ कि आप लोग जो है subgroup का definition है subgroup होता क्या है उसका जो पुरा concept है आप लोग clear कर ले मैं जो उसका link description box में भी दे दूँगा और साती साती इस i tap में जाकर के भी आप लोग देख सकते है so यहाँ पर मैं आप लोग को बता देता हूँ कि h is subgroup है हम मान लेते हैं कि h जो है g का एक subgroup होगा then h must closed with respect to multiplication क्यों ऐसा कहा है हमने देखिए क्योंकि h जो है खुद में क्या होता है एक group होता है और यहाँ पर यहाँ पर जो है अगर group है तो आपका multiplication का उसमें closed होगा closer property exist जरूर करेगा multiplication का तो यहाँ पर देखिए now a belongs to h b belongs to h तो अगर h अगर subgroup है g का तो उसमें आपका closer property जरूर होल्ड करेगा तो जब closer property होल्ड करेगा तो हम दो elements का जो है अगर वो h में बिलॉंग कर रहा है है ना तो हम उसमें क्या बता सकते a into b जो है क्या होगा वो भी h में बिलॉंग करेगा तो हमने दिखा दिया है यह पहला वाला property ठीक देखिए फिर हम यहाँ पर क्या करेंगे again let a belongs to h and let a inverse is the inverse of a in g guys हमें यह चीज़ पता है कि जो h हमारा जो sub group होता है वो actual में क्या होता है h एक set होता है है ना तो वो set कहां से मिलता है हमें वो set हमें जो है g से ही मिलता है हम यहाँ पर यह कह सकते हैं कि जो h है वो subset होगा किसका g का एक subset होगा है ना तो जायर सी बात है कि अगर h जो है g का एक subset है तो h में जो जो elements हमारे exist करेंगे वो कहीं ना कहीं g में भी exist जरूर करेंगे तभी तो हम बदा सकते हैं कि h जो है g का क्या होगा subset होगा तो यहाँ पर हमने वही चीज किया है देखिए A जो है हमने H का एक element ले लिया है और जो है A inverse को हमने माना है कि A का एक inverse है किस में G वाले set में then the inverse of A in H is also A inverse क्योंकि element तो A की होंगे है ना अगर A H में belong कर रहे तो A जो है लिखा है कि जो है then the inverse of A in H is also A inverse है ना because H is itself a group क्योंकि H यहाँ पर क्या है खुद में एक group ही है तो each element of H must possess inverse तो H की जितने भी elements होंगे वो inverse को hold करेगा उसका एक inverse जरूर होगा है ना तो यहाँ पर देखिए therefore A जो है अगर H में belong करता है तो हम बता सकते कि A inverse भी किस में belong कर जाएगा H में belong कर जाएगा तो देखिए यहाँ ने जो है दोनों first वाला हमने यह दिखा दिया है और यह second वाला भी हमने क्या कर दिया inverse element को भी exist करता भी हमने दिखा दिया है तो हम यहाँ पर बता सकते के बारे में discussion करेंगे उसमें क्या करेंगे हम यह 2 condition अभी तो उनने दिखा दिया है तो यही 2 condition ले करके हम sufficient condition में चलेंगे यही 2 property को ले करके हम sufficient condition में चलेंगे और उसको हम एक subgroup प्रूप कर देंगी तो देखिए students यहाँ पर कंडिशन अभ अब sufficient में हम क्या दिखाएंगे इन दोनों का यूज करके इन दोनों का यूज करके हम बताएंगे कि ये जो है एक subgroup है तो guys subgroup क्या होता है खुद में एक group होता है subgroup जो है खुद में एक group होता है तो यहाँ पर जो है group की जितनी properties है like closer property होगा associativity or existence of identity then existence of inverse ये चारो property जो है उसमें क्या करेंगे exist करेंगे तो हम one by one जो है अगर इन दोनों की help से दिखा दे कि इसमें जो है ये चारो property एक जिस्ट करता है तो हम बता सकते कि ये एक subgroup हो जाएगा तो चलिए अब देखते हैं इन दो condition लेते हैं ये चीज हमने यहाँ पर closer property हमें मिल गया है तो पहला हमें जो है जो है दिखा दिया है कि ये क्या हो जाएगा closed हो जाएगा फिर हमारा next आता है associativity associativity में देखिए क्या करते हैं the elements of h are also elements of g जो h के element है वो आपके जो है किसके g के elements भी तो है क्योंकि h हमारा g का एक subset है the composition in g is associative g एक group है already तो वहाँ पर composition क्या होगा associative होगा तो यहाँ पर देखिए therefore same composition hold in h तो जो है अगर वहाँ पर composition associative हो रहा है तो elements तो हमारे g के ही है न h में तो क्या होगा h में भी हमारा associative hold कर जाएगा तो हमने यहाँ पर वह ही लिखा है कि the element of h are also elements of g the composition in g is associative g जो associative होगा तो therefore same composition hold in h तो same composition, same associative law हमारे किसमे hold कर जाएगे इस h में भी hold कर जाएगे तो हमारे associative property भी दिखा दिया है easily next हमारा क्या जाता है existence of identity देखिए existence of identity में क्या होता है कि उसकी inverse element के साथ जाएगा operate कर वाते है किसी element को तो वहाँ पर हमाँ identity मिलना चाहिए तो देखते हैं if a belongs to h this imply क्या करेगा second से from condition second देखिए यह second condition क्या है अगर a h में belong कर रहा है तो हमारा a inverse जो है वो भी inverse हो जाएगा a का तो हमने वही दिखा देखिए a belongs to h तो inverse उसका exist करेगा h में from condition second so अगर a h में belong कर रहा है और a inverse h में belong कर रहा है तो दो elements है अगर h में दो elements आपके exist कर रहे तो यहाँ पर closer property लग जाएगा और closer property हमारा पहला condition से पता है तो हमने यहाँ पर condition from condition first first condition का use करके हम यहाँ पर जो है closer property आएगे देखिए देखिए दिस इंपलाइए तो already है और जो है ए इंवर्स के प्लेस पर बी के प्लेस पर हम जो है इंवर्स बुट कर देंगे तो हमापे ए इंवर्स हमारा क्या हो जाएगा आइप यहाँ पर एक प्र पर और वह है वह है हमारा एक्जिस्ट कर जाता है तो यह सब्जूप हो जाएगा सो चली देखते हैं सो गाइस यहां पर देखिए existence of inverse में हम क्या देखेंगी कि inverse element जो है exist करता है कि नहीं अब देखिए since A जो है हमारा किसे बिलॉंग करता है H में बिलॉंग करता है second condition से हमने देखा है और अगर A H में बिलॉंग करता है तो उसका inverse भी exist कर रहे है तो यहां से हमें क्या मिल रहा है therefore each element of H possesses inverse hence H itself a group for the composition in G so H is subgroup of G तो H हमारा क्या हो जाएगा G का subgroup हो जाएगा inverse exist कर रहा है वो तो हमें यहीं से पता लग गया है ओके guys inverse हमारा तो यहीं से पता लग रहा है कि exist कर रहा है तो बस सिर्फ हमें थोड़ा सा लिखना है क्योंकि आप आपको तो पता है कि inverse exist कर रहा है तो आप examiner को क्या समझाओ गए तो यहाँ पर examiner को समझाने के लिए आपको थोड़ा सा लिखना पड़ेगा और वो यह काम है कि इतना ही हमें लिखना पड़ेगा since A जो है H में बिलॉंग कर रहा है A inverse जो है H में बिलॉंग कर रहा है therefore हमारा क्या हो जाएगा Each element of H possesses inverse तो एक elements से ही हमें पता लग रहा है कि बाकी जिदनीव elements होंगे उनके भी inverse क्या करेंगे उसमें exist करेंगे hence H is itself a group H जो है खुद में एक group हो गया क्यों कि हमने जो उसमें चारों group की property जो है शो करके दिखा दिया तो इसलिए हम यहाँ पर बता रहे कि H जो है खुद में क्या हो जाए group हो जाएगा for the composition in G है ना G के वही composition के लिए so H is subgroup of G तो H हमारा क्या हो गया subgroup हो गया तो काईज यहाँ पर देखा हमने कि condition of necessary में हमने क्या लिया था एक subgroup लिया था H, G का तो हमने ये दो condition satisfied करके दिखाया था कि अगर H, G का एक subgroup है तो ये दो condition उसमें hold करता है उसके बाद condition of sufficient में हमने क्या देखा कि अगर ये दो condition हमारे पास है तो हम बता सकते हैं कि वो H, G का एक subgroup होगा तो यही थियोरम का statement था और यही चीज हमने यहाँ पर proof करके दिखाया है तो guys, I hope कि आपको ये जो थियोरम है वो अच्छे से समझ में आ गया है पूरा A to Z concept आपको लोग के लियर हुआ है क्योंकि ये जो थियोरम है वो exam के पंटे भी उसे बहुत important है तो आप लोग इसको ध्यान से देखिए note करिए साथ साथ और जहां भी आप लोग को doubt हो मुझे comment में बताए मैं आप लोग को पूरा help करूँ तो guys, अगर वीडियो अच्छी लगी